राजाखेड़ा पीजी कॉलेज में आज दोपहर को NSUI और ABVP कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। मौके पर मौजूद पुलिसकर्मियों के बाद भी दोनों संगठनों के कार्यकर्ताओं में जमकर मारपीट हुई। मारपीट में ABVP के तीन कार्यकर्ता घायल हुए हैं। घटना को लेकर ABVP ने थाने में शिकायत दी है। मारपीट की घटना को लेकर कॉलेज की अध्यक्ष सपना ठाकुर ने बताया कि वार्षिक उत्सव कार्यक्रम के दौरान पहुंचे राजाखेड़ा विधायक रोहित बोहरा को कॉलेज की 11 सूत्रीय मांगों को लेकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं द्वारा ज्ञापन दिया जा रहा था। इसी दौरान NSUI के कार्यकर्ताओं ने मौके पर मौजूद पुलिस को धक्का देते हुए ABVP के कार्यकर्ताओं पर हमला बोल दिया। हमले में ABVP के तीन कार्यकर्ता घायल हो गए। घटना के दौरान मौके पर मौजूद पुलिस दोनों संगठन के कार्यकर्ताओं को हटाने में लगी रही, जिसके बाद NSUI के कार्यकर्ता मारपीट करते हुए नजर आए। कॉलेज की ABVP अध्यक्ष सपना ठाकुर ने पूरे मामले को लेकर NSUI कार्यकर्ताओं पर मारपीट करने का आरोप लगाया है। उन्होंने बताया कि वार्षिक उत्सव कार्यक्रम के दौरान राजाखेड़ा में कांग्रेस विधायक रोहित बोहरा को कॉलेज की विभिन्न मांगों को लेकर ज्ञापन दिया जाना था। ज्ञापन देने के दौरान ही NSUI कार्यकर्ताओं ने अचानक उन पर हमला बोल दिया। घटना को लेकर छात्र संघ अध्यक्ष की ओर से थाने में मामला दर्ज कराया गया है। पूरे मामले को लेकर राजाखेड़ा पुलिस पूरी तरह से चुप्पी साधे हुए है।
आज हम ये कॉलेज के अंदर जो वार्षिकोत्सव हो रहा था उसमें हम विधायक महोदय के नाम से ज्ञापन देने आए थे, जहां पे NSUI के गुंडों ने और जो बाहर के गुंडे हैं उन्होंने आके हमारी चेयरमैन साहब से भी बात हुई थी और पुलिस प्रशासन से बात हो रही थी कि आपको नारेबाजी नहीं करनी है, काले झंडे वगैरह कुछ नहीं दिखाने। हमने कहा हम कुछ नहीं करेंगे, हम सिंपल विधायक जी आएंगे उनको ज्ञापन देंगे। इतने में आके पुलिस से हमारा वार्तालाप चल रहा था खाली, और NSUI के गुंडों ने और जो बाहर के आवारा तत्व थे उन्होंने आके हमारे सिर में चोटें दी हैं, पत्थर मारे हैं और कार्यकर्ताओं को मारा है, पीटा गया है। क्या यही लोकतंत्र है? लोकतंत्र की हत्या की जा रही है इस तरीके से। तो क्या हमारे कॉलेज के अंदर अपनी जो छात्र छात्राएं जो बाहर से पढ़ने के लिए आते हैं वो अपनी मांग नहीं उठा सकते? कॉलेजों की एनसीसी की समस्या थी, कॉलेजों के छात्रों के लिए बीएससी की समस्या थी और यहाँ पे पुलिस चौकी की व्यवस्था थी। हम सारी मांगों को लेकर यहाँ पे ज्ञापन देने के लिए आए थे। फिर विधायक जी आएंगे तो कुछ करेंगे, लेकिन इस तरीके की तो क्या बर्बरता दिखाता है। ये।
वार्षिक उत्सव चल रहा था, इसी के उपलक्ष्य में हम आए थे। विधायक जी से हमारी मांग थी, मांगों के लिए हम आए थे और यहाँ पर प्रशासन और शासन के आगे हम पिटते रहे, पीटते रहे। शासन प्रशासन किसी ने नहीं ध्यान दिया हमारे ऊपर। और ये अपनी 2016 से हम लड़ते हैं अपने छात्रों के लिए और हम इनके लिए मरने, मरने के लिए तैयार है, अपनी जान देने के लिए तैयार है।
मैं छात्र संघ अध्यक्ष हूँ सपना ठाकुर, और मैं यहाँ अपने नेतृत्व में एक ज्ञापन देने आई थी विधायक को, जो कॉलेज की कुछ मांगों को लेकर था। लेकिन विधायक के आने से पहले ही इन्होंने मतलब बुलाकर और पीट दिया मेरे भाइयों को। ये कोई वो है, हम कॉलेज के लिए कुछ मांग भी नहीं रख सकते हैं क्या? ये मुझे मेरा मतलब शासन और प्रशासन से ये सवाल है, क्या ऐस, आम आदमी को ऐसे पीटा जाएगा, स्टूडेंटों को ऐसे पीटा जाएगा? ये तो हमारा हनन हो रहा है, छात्रों तो हनन हो रहा है पूरा पूरा।
रेगुलर स्टूडेंट हम बस मांग रखने के लिए आए। एक तो मुझे यहाँ पे कोई वो नहीं है, मेरे नेतृत्व में कुछ किया नहीं जा रहा है कॉलेज में। एक ज्ञापन देने आया था, उस ज्ञापन देने के लिए आई थी और उसमें भी ये मतलब मारा पीटी कर रहे हैं। क्या ये सही है?
राइट टू हेल्थ के विरोध में प्रदेश में पिछले एक सप्ताह से प्राइवेट हॉस्पिटल बंद है। अब प्रदेश व्यापी आह्वान पर सरकार अस्पतालों के डॉक्टर्स भी दो घंटे की पेन डाउन हड़ताल कर रहे हैं। धौलपुर में राइट टू हेल्थ बिल को काला कानून मानते हुए डॉक्टर्स ने प्रतिदिन सुबह 9 से 11 बजे तक दो घंटे कलमबंद हड़ताल का फैसला लिया है। राइट टू हेल्थ बिल के विरोध में सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स ने सोमवार को सुबह 9 बजे से 11 बजे तक डॉक्टरों ने पेन डाउन हड़ताल की। इस दौरान जिला अस्पताल की ओपीडी दिखाने आए में मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ा। डॉक्टर्स ने काली पट्टी बांधकर विरोध जताया और सरकार पर राइट टू हेल्थ बिल को काला कानून बताते हुए प्राइवेट अस्पतालों पर थोपने का आरोप लगाया है। पीएमओ डॉक्टर समरवीर सिकरवार के नेतृत्व में किए गए कार्य बहिष्कार के दौरान इमरजेंसी सेवाएं सुचारू दिखाई दी। डॉक्टर हरिओम गर्ग ने बताया कि सरकार की ओर से प्राइवेट हॉस्पिटल पर जबरन राइट टू हेल्थ बिल थोपा जा रहा है। इस बिल के विरोध में प्राइवेट हॉस्पिटल और डायग्नोसिस सेंटर बंद हैं, जबकि सरकारी अस्पताल में दो घंटे का कार्य बहिष्कार किया गया है। डॉक्टर विजय सिंह ने बताया कि बिल के जरिए सरकार के अफसर कमीशन खोरी करते हैं, जिसका विरोध पूरे प्रदेश भर में किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि शांतिपूर्ण विरोध करने के बावजूद सरकार के इशारों पर डॉक्टरों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, जो पूरी तरह से गलत है। धौलपुर में 108 कलश के द्वारा भव्य शोभा यात्रा के साथ में श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ महाराणा प्रताप नगर गौशाला कॉलोनी धौलपुर में सप्त दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। कथा प्रवक्ता धर्मदूत श्री देवकी नंदन जी महाराज श्रीधाम वृंदावन से प्रथम दिवस की कथा में पूज्य श्री महाराज श्री ने गोकर्ण उपाख्यान, धुंधकारी का मोक्ष एवं भागवत कथा की महिमा सुनाई। अपने जीवन में धर्म करने से कैसा भी बड़ा पाप हो मिट जाता है। कथा के आयोजक ठाकुर विजेंद्र सिंह सिसोदिया एवं उनका समस्त परिवार। यह कथा 2 अप्रैल तक चलेगी। तपेश बिधूड़ी को मिला भारत भूषण अवार्ड। बाड़ी उपखंड के गांव चौकपुरा निवासी तपेश बिधूड़ी पुत्र प्रेम सिंह बिधूड़ी कार्यरत नगरपालिका बाड़ी को भारत सरकार ने वन नेशन वन अवार्ड एवं सोशली पॉइंट फाउंडेशन के द्वारा जनसेवा एवं उत्कृष्ट कार्य करने के लिए तपेश बिधूड़ी को best social worker of the year के तहत भारत भूषण अवार्ड देकर सम्मानित किया गया है। तपेश बिधूड़ी ने बताया कि मैं अपने लिए नहीं, मानव जीवन के लिए निरंतर सेवा करता रहूंगा। तपेश बिधूड़ी को सम्मानित होने पर उन्हें बधाई देने वालों का phone call, media, social media पर तांता लगा हुआ है। धौलपुर के न्यायालय कोर्ट परिसर में संतोषी माता के मंदिर पर भव्य विशाल मेले का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं ने बढ़ चढ़कर माता रानी के दर्शन कर जीवन को धन्य बनाया।
माता रानी के मेले में आइसक्रीम, चाट, गोलगप्पे, कॉस्मेटिक एवं ज्वेलरी की दुकानें लगी। वहीं कोर्ट परिसर में अधिवक्ताओं के द्वारा भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें सभी अधिवक्ताओं का सहयोग रहा। माता रानी के दर्शन करने आए सभी लोगों ने भंडारे में प्रसादी ग्रहण की एवं संतोषी माता रानी के दर्शन कर अपने जीवन को धन्य बनाया। अधिवक्ताओं में वर्तमान अध्यक्ष एडवोकेट गौरव शर्मा, सचिव शांतनु शर्मा, पूर्व अध्यक्ष देवेंद्र कुलश्रेष्ठ, पूर्व सचिव सुबोध शर्मा, रंजीत दिवाकर, एडवोकेट हरिओम शर्मा, एडवोकेट संतोष गुजर, हरिशंकर मुदगल, पप्पू गुजर, देवी सिंह कुशवाहा सहित सैकड़ों एडवोकेट ने भंडारे में सेवा कर जीवन को धन्य बनाया। पचगांव से संवाददाता सुखदेव काकोलिया की रिपोर्ट।
आज हमारे न्यायालय धौलपुर में माता संतोषी माता के मंदिर पर झंडा मेला लगा, जिसमें सभी अधिवक्ताओं ने मिलजुल कर पैसा इकट्ठा करके और भंडारा लगाया है, जिसमें सभी श्रद्धालुओं को पूड़ी, सब्जी, बूंदी आज प्रसाद वितरण किया जा रहा है, जिसमें सभी का सहयोग रहा है।
ये सब किसके सानिध्य में हुआ है सब? मतलब?
ये सब अधिवक्ताओं के अधिवक्ताओं ने सम्मिलित होकर बनाया है।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।